Good morning student. Subject science class 10th chapter 2 acid base and salt. Today we will discuss about the topic of acid, base and indicators. Firstly discuss of acid. Those substance are which give H positive ion in aqueous solution are called acid. Acid का मीन क्या है? एक ऐसे सब्सटेंस जो हमें H positive ion, ion means क्या होता है? सबसे पहले देखो, आयन होते हैं दो प्रकार के, एक तो आयन होता है हमारे पास पॉजिटिव और एक आयन होता है हमारे पास नेगेटिव, ठीक है। तो जो सब्सटेंस हमें H positive ion दे दे एक्वा सॉल्यूशन, एक्वा सॉल्यूशन का मतलब यहाँ पे क्या है? वाटर, आर कॉल्ड एसिड। देखो सबसे पहले हम क्या लेते हैं? वाटर। केमिस्ट्री में हम वाटर को क्या बोलते हैं? Aqua solution. जैसे ही इस एक्वा सॉल्यूशन को हम क्या ब्रेक डाउन करते हैं तो क्या ये किस किस में क्या है ब्रेक, ब्रेक होगा? H positive plus O H negative. जो हमें इसमें H positive मिलेगा वो क्या होगा इसमें? एसिड। और जो ओ एच नेगेटिव में ब्रेक होगा वो होता है हमारे पास बेस। तो एक्वा सॉल्यूशन ब्रेक होता है तो एक H positive में और एक O H negative. H positive क्या होता है? एसिड। इसका मतलब क्या है? ये ऐसे सब्सटेंस है जो हमें H positive ion देते हैं। किसमें? एक्वा सॉल्यूशन में हमें जब H positive ion देते हैं उसको क्या कहते हैं? एसिड, ठीक है। उसके बाद they are sour in taste, ये इसका टेस्ट खट्टा होता है। They turn blue litmus to red. एक बीकर में आप क्या डालो? एसिड डालो। एक बीकर में क्या डालोगे? एसिड। और लिटमस पेपर क्या होता है? लिटमस पेपर का क्या काम होता है? ये क्या करता है? चेक करने के लिए होता है कि ये एसिड है या बेस। जैसे ही इसके अंदर क्या डालोगे आप, लिटमस पेपर एक पेपर सा होता है अलग-अलग कलर के, जैसे इस एसिड को लिटमस, जैसे ही इस लिटमस पेपर को आप एसिड में डालोगे तो ये लिटमस पेपर क्या कर देगा? ब्लू कलर को रेड में चेंज कर देगा। और एसिड किस किस में होता है? लेमन, खट्टी चीज़ों में, लेमन ऑरेंज में एसिड होता है। कुछ एसिड के नेम यहाँ पे है H C L. H C L क्या होता है? Hydrochloric acid. H two S O four sulphuric acid. H N O three nitric acid. हमें कैसे पता चला कि ये एसिड है? आपको पता है H C L, H C L किस में टूटता है? H positive plus C L negative. जहाँ हमें एच पॉजिटिव मिल रहा है इसका मतलब ये एसिड है। H two S O four में भी हमें एच मिल रहा है तो एच पॉजिटिव है, ये भी एसिड है। एच पॉजिटिव मिल रहा है तो ये क्या है?
सारे एसिड है। बेस, दो substance which give O H negative in aqua solution, ऐसे सब्सटेंस जो हमें ओ एच दे, ओ एच नेगेटिव दे रहा है। आपको पता है जब एक्वा सॉल्यूशन को हम ब्रेक डाउन करेंगे तो एक तो एच पॉजिटिव देता है, एच पॉजिटिव क्या होगा? एसिड, और ओ एच नेगेटिव क्या होगा? बेस। जब हमें ओ एच नेगेटिव देते हैं तो वो होता है बेस। बिटर मतलब क्या है? कड़वा टेस्ट। जैसे इस they turn red litmus to blue, जैसे इस बीकर के अंदर आप बेस डालोगे, ठीक है, ये क्या होता है? लिटमस। लिटमस क्या होता है? चेक करने के लिए होता है कि ये एसिड है या बेस। जैसे इस बेस को लिट, जैसे ही बेस में लिटमस पेपर डालोगे तो ये क्या है? रेड कलर को किस में चेंज कर देगा? ब्लू। इससे हमें ये पता चल जाएगा कि ये एसिड है या बेस है। एग्जाम्पल बेस किस किसमें होते हैं? बेकिंग सोडा और कोलगेट। कुछ बेस क्या है? N A O H, N A O H sodium hydroxide, K O H क्या होता है? पोटासियम हाइड्रोक्साइड। जो पीछे ओ एच आ जाए तो ये क्या होता है? हाइड्रोक्साइड। और हमें कैसे पता चले इसमें एच पॉजिटिव दे रहे थे तो इसका मतलब एसिड है, और ये ओ एच नेगेटिव देंगे इसका मतलब बेस। आपको दिख रहा है पीछे ओ एच, ओ एच, जिसके पीछे ओ एच लगा है इसका मतलब ये क्या है? ये ओ एच नेगेटिव देते हैं। यहाँ पे जिसके पीछे ओ एच लगा है इसका मतलब ये क्या है? बेस। उसके बाद में इंडिकेटर, दो substance which change the colour in acidic और basic medium are called indicator. अब देखो इस बीकर के अंदर हमने क्या डाला है, मान लो एसिड डाला है, इसके अंदर एसिड डाला है। इंडिकेटर क्या होता है? एक ऐसा सॉल्यूशन होता है, ठीक है, इंडिकेटर क्या होता है? एक ऐसा सॉल्यूशन होता है जिसकी थोड़ी सी ड्रॉप डालोगे आप इस, इसमें क्या है, इंडिकेटर की थोड़ी सी ड्रॉप जैसे इस एसिड के अंदर डालोगे तो उसका क्या हो जाएगा? कलर। इंडिकेटर एक प्रकार का सॉल्यूशन होता है, लिक्विड होता है, वो जैसे ही आप ड्रॉप वाइज ड्रॉ थोड़ा थोड़ा उसके अंदर एसिडिक के अंदर डालोगे तो उसका कलर चेंज है। अगर आप वै-, जैसे ही बेस में डालोगे तो उसका भी कलर चेंज है। तो इंडिकेटर का क्या काम होता है, ये कलर को क्या कर देता है, चेंज कर देता है। चाहे इसमें एसिड में डालोगे थोड़ी सी ड्रॉप तो भी कलर चेंज कर देगा, बेस के अंदर डालोगे तो भी कलर चेंज कर देगा। नेचुरल इंडिकेटर क्या होते हैं, ये इंडिकेटर जो हमें नेचुरली चीज़ों से मिलते हैं, जैसे टर्मरिक, हल्दी होगी, हल्दी किसमें आती है, नेचुरल इंडिकेटर। सिंथेटिक इंडिकेटर क्या होते हैं, ऐसे इंडिकेटर होते हैं जो मनुष्य द्वारा बनाए जाते हैं। ये क्या है, जो मैन मेड द्वारा बनाए जाते हैं। आपको पता है जो, अम, ह्यूमन है वो क्या करता है, लैब में खुद प्रिपेयर करता है कुछ सॉल्यूशन। कुछ तो नेचुरली होते हैं, कुछ जो मनुष्य द्वारा बनाए जाते हैं जो लैब वगैरह में प्रिपेयर किए जाते हैं। जैसे मिथाइल ऑरेंज है, ये क्या है, लैब में खुद प्रिपेयर कर लेते हैं। कौन, मनुष्य, ठीक है। तो ये मेन मेड होते हैं।